नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM HUB में। आप सभी को रक्षाबंधन पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाएं सब्सक्राइब करें तथा बाजू में जो बेल आइकन है आप उसे जल्दी से प्रेस करें ताकि आपको CGPSC और VYAPAM की लेटेस्ट अपडेट जल्द से जल्द मिल सके। जिन्होंने फेसबुक और telegram channel ज्वाइन नहीं किया है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप जल्दी से जाएँ और ज्वाइन हो जाइए। जैसा कि आपने वीडियो का टाइटल पढ़ लिया होगा कि छत्तीसगढ़ के राज्यपाल श्रीमती अनसुईया उइके जी ने उच्च शिक्षा मंत्री उमेश पटेल जी को भर्ती के लिए कहा है। अभी कौन से पद है, इसका पूरा क्या है मामला हम देखेंगे, तो आप इस वीडियो में बने रहिए। तो जल्दी से चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि उच्च शिक्षा विभाग में जैसा कि आप सभी को मालूम है कि अभी लगभग 1400 पद, 1400 पदों में सहायक प्राध्यापक, क्रीड़ा अधिकारी, ग्रंथपाल, इस प्रकार की भर्तियां हुई हैं कॉलेजों में। परंतु अभी भी कॉलेजों में और सारे बहुत सारे पोस्ट जो है वो खाली है। इस प्रकार से वहाँ अभी भर्ती नहीं हो पाई है, जिसकी वजह से होता क्या है, जब ग्रेडिंग सिस्टम होता है कॉलेजों का तो हमारे छत्तीसगढ़ के कॉलेज पिछड़ जाते हैं। कारण कि उसमें स्टाफ की कमी, जिसकी वजह से स्टाफ की कमी के चलते सीधा सा कहना चाहिए कि उसमें बहुत सारा पढ़ाई, प्रैक्टिकल, इस प्रकार से आप देखेंगे बहुत सारी चीज़ें को देखा जाता है। इस वजह से हमारी जो ग्रेडिंग सिस्टम है छत्तीसगढ़ के कॉलेजों की, वो पिछड़ जाती है। जब इसका संज्ञान जो है राज्यपाल अनसुईया उइके जी ने लिया तो उन्होंने उच्च शिक्षा मंत्री से कहा कि आप जितने भी उच्च शिक्षा विभाग में जितने भी पद खाली हैं उसकी सूची मेरे पास भेजें, और उसके बाद वहाँ पे उन्होंने भर्ती के लिए कहा। इसका पूरा मामला क्या है हम आगे बात करेंगे। तो ये जो खबर है आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। जो लोग मुझे पूछ रहे थे कि सर फिर से एक बार असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती कब होगी, तो देखिए मैं उन सभी को बताना चाहूँगा कि जब ये असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति प्रक्रिया के साथ-साथ जब इनकी वेटिंग लिस्ट की जो अवधि है वो समाप्त हो जाएगी, उसी के बाद जो नई वैकेंसी है वो देखने को आपको मिलेगी। पहली बात। दूसरी बात, ऐसा भी हो सकता है कि जो असिस्टेंट प्रोफेसर जो CGPSC निकालता है उसके अलावा कॉलेजों में अन्य पदों का जो भर्ती है वो भी हो सकता है। साथ ही साथ आप देखेंगे कि अब जो है आपने बहुत सारे लोग जो ग्रंथपाल वाले हैं उनकी जो भर्ती हुई है वो अटकी हुई थी और अभी जो है जो है अब बोलना चाहिए भर्ती प्रक्रिया जारी है और जल्द से जल्द उसमें भर्ती हो रही है, चाहे वो क्रीड़ा विभाग हो या बोलना चाहिए क्रीड़ा अधिकारी हो या आपके ग्रंथपाल अधिकारी हो, तो उन सभी में जो है अभी कंटिन्यू इसमें तेज़ी आई हुई है। कोरोना के कारण जो है इसमें भर्तियां कम से कम रुक गई थी। तो ये जो पूरी भर्ती प्रक्रिया है जब पूर्ण हो जाएगी उसी के बाद जो है नई भर्तियां आएंगी। परंतु इसके अलावा जो तृतीय और चतुर्थ श्रेणी के जो पद है उसको भी भर्ती के लिए जल्द से जल्द आपके सामने लाया जाएगा। क्या है पूरा मामला देखते हैं।
तो आप सभी जानते हैं कि छत्तीसगढ़ के राज्यपाल या कोई भी राज्य के राज्यपाल हो, पूरे शासकीय विश्वविद्यालय के, किसी भी राज्य के शासकीय विश्वविद्यालय जिस राज्य के वो राज्यपाल है वहाँ के वो कुलाधिपति होते हैं। तो जब राज्यपाल ने इसका संज्ञान लिया तो राज्यपाल ने उच्च शिक्षा मंत्री को निर्देश और दिए कि जल्द बुलाए समन्वय समिति की बैठक। समन्वय समिति की बैठक में क्या होता है मैं आगे बताऊंगा। फिलहाल देखिए यहाँ पे बताया गया है कि कुलाधिपति एवं राज्यपाल अनसुईया उइके ने विश्वविद्यालय में शैक्षणिक कैलेंडर का पालन करने एवं उच्च गुणवत्ता के लिए तत्काल समन्वय समिति की बैठक बुलाने का निर्देश उच्च शिक्षा मंत्री उमेश पटेल जी को दिया है। बैठक में सही नई शिक्षा नीति और भी बहुत सारे बातों पर चर्चा है, परंतु हमारे लिए इम्पोर्टेंट है कि यहाँ पे देखिए साइड में लिखा है कि रिक्त पदों पर जल्द करेंगे भर्ती। प्रदेश के विश्वविद्यालयों और महाविद्यालयों में रिक्त पदों में जल्द भर्ती करें ताकि नैक से अच्छी ग्रेडिंग मिल सके और विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा सहायता राशि प्राप्त हो। तो देखिए यहाँ पे पूरा मामला समन्वय समिति पर है। जैसे ही समन्वय समिति की बैठक होती है उसमें मुहर लगती है, बहुत सारी चीज़ों पर मुहर लगती है। तो उसमें से जो रिक्त पदों पर है कि कितने पद रिक्त है, कितने पद भरे जाएंगे, कितने का क्या चीज़, पूरा चीज़, चाहे वो विश्वविद्यालय की बात करें, महाविद्यालय की बात करें, तो वहाँ पे पूरी जितनी भी पदें खाली रहती है उसकी पूरी जानकारी मंगाई जाती है, वहाँ पे उसका अनुमोदन होता है और साथ ही साथ राज्यपाल और उसके साथ साथ उच्च शिक्षा मंत्री उनका भी अनुमोदन होता है और तुरंत जो है वो वित्त विभाग के पास अनुमति के लिए जाता है, जिसका अनुमति मिलने के बाद जो है वो भर्ती प्रक्रिया स्टार्ट हो जाती है। तो यही पूरा मामला था।
जैसा कि आप लोगों ने देखा कि किस प्रकार से रिक्त पदों के लिए जो भर्ती है, भर्ती के लिए कहा है वही हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। साथ ही साथ अब आपके सामने आने वाला जो सप्ताह है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, चाहे वो सीजी VYAPAM हो, चाहे वो बिजली विभाग की भर्तियों से संबंधित क्यों ना हो, चाहे वो पुलिस विभाग की भर्तियों से संबंधित क्यों ना हो, बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो आप सभी अच्छे से पढ़े, मस्त रहे, स्वस्थ रहे।
एक इसी पॉजिटिव न्यूज़ के साथ आज का वीडियो यहीं तक। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो आप इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड लाइक ज़रूर करें तथा ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।